पिक्सल एक्सपेरियंस प्लस रूम फोर रेड्मी नोट 7 प्रो हाई फेंस राजे शेर फॉर्म टेक्नो बस डॉट ने आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पिक्सल प्लस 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 रूम के बारे में जो की एंडुए 10 के ऊपर बेस्ट है और जिसको आप अपने रेड रेड्मी नोट 7 प्रो के अंदर पास सकते हैं सारा का सारा क्रेटर जाता है डेवलपर द्रुप को जिन्हों ने इस रूम को रेड्मी नोट 7 प्रो के उसे के लिए क्रेट किया है जो कि रेड्मी नोट 7 प्रो के उपर आप कस्टम रिकवरी के थूफ फ्लैश कर सकते हैं आ इसके अधर जिस रों को हम रन कर रहे हैं वो है पिक्सल एक्सपिरियंस प्लस प्लस इसके इसके अंदर आपको छोटे मोटे कस्टमाइशन के फीचर देखने को मिलते हैं Android version 10 के उपर यह रन कर रहा है security patch level आपको इसके नदर मार्च 5 2020 का इसके नदर देखने को मिलता है अगर home screen की look के बात करें तो home screen के look आपको simple साही देखने को मिलता है आप छोटे मोटे status bar में changes कर सेथे हैं अगर आप home screen के उपर tap रहते हैं तो आप home settings में जाके चोटे मोटे changes कर सेथे हैं जैसे at a glance add icon to home screen ये कुछ option मिल जाते हैं उसी तरीके से style and wallpapers में आपको काफी सारे styles मिल जाते हैं मैं आपको call connect करके दिखा देता हूँ 198 जो की customer के नंबर है उसके उपर ताकि आपको थोड़ा idea हो जाए कि Wi-Fi call जो perfectly काम कर रही है कि ने कर रही है तो यह देखिए customer के नंबर हो चुका है और उपर आपको Wi-Fi call लिखा हुआ रहा है यानि कि Wi-Fi calling जो है perfectly इस रोम के उपर काम इसके उपर मैंने एक वीडियो बना रहा है कि कैसे आपको सुंस्टॉल कर सकते हैं तो उसको भी आप जाके description में चेक आउट कर सकते हैं और Gcam 7.3 के तुरू काफी अच्छे फिक्चर को इस रोम में क्लिक भी कर पाते हैं आप Android 10 के जेस्टर जो है इसमें perfectly काम कर रहे हैं आ आप स्वाइब आप कर देते हैं तो आपके फोन के ऊपर रहें तैप जो है वो सभी ओपन और ओप करतए हैं तो आपके सामते एब ट्रॉप ऑप लाँच हो जाता है राइट और लेट लेफसे नचे लाइं रहे है बैक करने के लिए सिंपल आपको राइट यर लेफट से स्वाइब करना है जो दूर्ब करता हो बतलन के लिए दॉन की बात करें दो सेटिंग तो सेटिंगन के अंदर आपको इससदी्ग कि उसके आपको बिलते हैं जिसको आप स्टाइल एन वालपपर्स में जाके की कस्तमाइज को हो गजय कर सकते हैं इसके पर बंग मुझा बेखने को नहीं मिला है अब चलते हैं सेटिंग्स के पर और कुछ और चीज़ों को भी जेगाउट कर लेते हैं सेटिंग्स में आपको नेटवर्क इंटेनेट, कनेक्टे डिवाइस, एपस और नोटिफिकेशन के कुछ ऑप्शन्स यहां पर मिल जाते हैं जो कि लेतेस्ट आप Google Pixel 4K देखने को मिलत आप यहां से डाक थीम को इनेबल कर सकते हैं और साथी साथ इसको डिसेबल भी कर सकते हैं उसके बाद लाइब डिस्प्ले स्टाइल सेंड वालपर पर आपको यहां भी मिल जाता है रोडेशन सेटिंग्स, फॉर्ट साइज, डिस्प्ले साइज, स्क्रीन सेवर, यह कुछ अप्छी बिल जाते हैं, लॉग स्क्रीन डिस्प्ले में आपको क्या क्या चाहिए, यह कुछ नकिसे य कुछ अप्शन मिल जाते हैं नुव नुटिवेशन अपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं, थी सारए जीजा आपको लॉग स्कूले उसी तरीक से टाट उट पर व और भी काफ़ी सारे options बिलाते हैं जैसे आपको ringtones, where I want to set up करनी है, dial pad tones, screen tones, यह सारे चीज़ आपको बिलाते हैं, screen shot पर आपको sound चाहिए कि नहीं, यह कुछ options आप sounds के अंदर यहां पर देख पा रहे हैं, अगर security के बात करें तो security में आप screen lock और fingerprint को use कर पाते हैं, बट अभी इस ताइम पर इसके अंदर face unlock को use नहीं कर पारें, तो face unlock जो है, आपको अभी security के अंदर यहां पर देखने को नहीं मिलता है, digital well-being भी आपको इसके अंदर latest मिल जाता है, जिसमें आपके पूरी daily activities के आपके phone का screen time रहा है, कितने आपने phone में notifications receive किये हैं, और कितने बार phone को lock and unlock किया है, यह कुछ options आप इसके अंदर यहां पर देख पाते हैं, अभी तक तो आप इसके अंदर को यह customization देखने पाई है, वक्त कस्टमाजिशन को चेक करने के लिए, आपको इसके अंदर system पर जाना है, system में आपको gestures मिल जाते हैं, कौन से gestures रही है, आपको उन को इसके चाहिए आपको वो सारे मिलेते हैं जेस्ट जेस्टर डू बटन पाई नविगेशन या थ्री बटन जो आपके नवे बार होते हैं उनको आप यहांसे मैनेज कर सेते हैं चाहिर्व पडूफ्ट्री सच्ट डिचर्ण कर देते हैं तो आपको यहां पे नीचे चोटा सा दिए पार रही होंगिए ब्लेक कर देखने गुल रहा है अगर आप То डिसेबल करना चाहते हैं तो आप इसको इनेबल कर दीजिए उसके बाद लाइन यहां से डिसेबल होते हैं इसे क्लॉक की पोजिशन हमने लेफ्ट रखिए आप इसको लेफ्ट राइट रखते हैं शो शेकंट्स एम्पीम स्टाइल बैट्री यूसेच स्टाइल कौन से आइगन पोट्रेट सब्सक्राइब यह कुछ ऑप्शन मिलते हैं बैट्री पर्सेंटेज को उप्शन आपको मे चैंज भी करते हैं फिलिप के जगा रोटेट कर दीजिए अभी जैनिमेशन आपका कुछ अलग सापको यहां पर देखने को मिलेगा उसी तरीके से आपको इसको यहां पर चेंज करते हैं आप ओवर्शूट कर दीजिए यह बांस कर देता हूं अब देखिए आपको इस त प्लस नाम इसलिए है क्योंकि इसके अंदर आपको सिस्टम के अंदर कुछ सेटिंग्स ऐसी मिल जाते हैं जिसमें आप चोटे मोटे कस्टमाजिशन जरूर कर सकते हैं अगर एप्लिकेशन की बात करें तो एप्लिकेशन सब केलेंडर कैमरा क्रूम क्लॉक कॉंटक्स वाइ तो यह भी काफी अच्छा फीचर है जिसके तुरू आप काफी सारी टिप्स सेख सकते हैं जो इस रोम के उपर काम करेंगे आपके रेड्मी नोट 7 पर अगर आप पब जी के बारे में जाना जाते हैं कि आप कौन से मोट पर खेल पाते हैं तो आप इसके अंदर सिर्फ इसको इंस्टाल करने के लिए सिर्फ आपको दो सिफ फाइल है जिनको आपने अपने फोन के अंदर सेफ कर लेना है लिंक आपको डिस्केप्शन में बिल जाएगा एक तो आपको चाहिए पिक्सल एक्सपेरियंस प्लस की जो जो फाइल जो कि एरांड 1.51 जीबी है और एक इन दोनों फाइलों का लिंक मैंने डिस्केशन में डाल दिया है जहांसा आपको डाउनलोड के लेंगे उसके बाद आप सिंप्ली जो है अपने फोन को बात पावर आफ कर देंगे और अपने फोन को कस्टम रिकवरी पर बूट करेंगे आप टी डेवल वार्प पिछ ब्ल इसके कवरी पर जाते हैं आप वाइप पर जाहिए डालवी कैश के सिस्टम डाटा आपने इन सब को वाइप कर देना है स्वाइप तो वाइप जैसी आपके सभी पाटिशन से वाइप हो जाएंगे उसके बाद सिंप्ली बैग चाहिए और जो पिक्सल एक्स्पिरिस प्लस को फ्लेश कर लेंगे और उसके बाद सिंपली आपने अपने फोन को रीपूट करना है और यह रोम जो है आपके रेडमी नोट 7 प्रो के उपर बूट करेंगा जो की एंड्रोइट 10 के उपर पेस्ट है तो यह दिखिए लास्ट वाइल दी उमारी फ्लेश होगी है रीबू कर पाइने के लिए कुछ इस तरीके की बूट स्कीन आपको अपने फोन पर देखने को मिलती है तो उमीद करता हूं आपको आज का रूम और आज का वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज सेलों को सपोर्ट जरू किजेगा लाइक कमेंट शेर और सब्सक्राइब करना मत होड़ेगा बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाए